पर में 42 यदि दो बृत एक दूसरे को स्पर्स करें तो स्पर्स बिंदू दोनों केंद्र को मिलाने वाली रेखा एक ही सर रेखा खंड में होंगे यहां दो बृत है, एक बृत का केंदर है A, दूसरे बृत का केंदर है B और दोनों एक दूसरे को P बिंदू पर इसपर्स करते हैं तो प्रदत में लिखेंगे A और B केंदर वाले बृत एक दूसरे को दूसरे को P बिंदू पर इसपर्स करते हैं तो सिद्ध क्या करना है? सिद्ध करना है कि A, P और B सम रेखिये हैं यानि कि A, P, B तीनों एकी रेखा में सिद्ध है इसके लिए रचना करेंगे रचना में हम A से P और P से B को मिला देंगे लिख देंगे A, P और P, B A, P और P, B को मिला देंगे प्रमान अब एक केंद्र वाला ब्रित और B केंद्र वाला ब्रित एक दूसरे को P बिन दुपेस पर्स कर रहा हैं इनका P एक उभएनिस्ट स्पर्स बिन्दू होगा P एक उभएनिस्ट स्पर्स बिन्दू है अब हम मान लेंगे माना A, T एक स्पर्सक है जो दोनो ब्रित को दोनो ब्रित को P बिन्दू पर स्पर्स करता है यानि कि A, T भी क्या हो जाग उभएनिस्ट स्पर्सक या उभएनिस्ट स्पर्सक बना जैते हैं या हमारा A, T उभएनिस्ट स्पर्सक अब A, T स्पर्सक है जो कि P बिन्दू पर स्पर्स कर रहा है दोनो ब्रित को इसलिए हम लिख सकते हैं कि A केंद्रेव ब्रित को यदि S, T पी बिन्दू पर स्पर्स करता है A केंद्रवाले ब्रित को S, T स्पर्सक P बिन्दू पर स्पर्स करता है इसलिए A, P लंब हो जाएगा S, T पर उसी परकार B केंद्रेव ब्रित को S, T P बिन्दू पर स्पर्स करता है तो B, P लंब हो जाएगा S, T पर अब देखो अगर S, T पर A, P लंब है और B, P लंब है S, T पर A, P भी लंब है और B, P भी लंब है और दोनों लंब A कही बिन्दू पर है और A कही सर रेखा पर है इसलिए हम कर सकते है A, P और B, P A कही सर रेखा मिशनी था और दोनों एककाी सर रेखा मिशनी था तो हम बोल सकते है A, P और B तीनों सर रेखीक बिन्दू है लिग देंगे तब इसलिए AP और BP एक ही बिन्दू P पर ST पर लंब है AP और BP एक ही बिन्दू P पर ST पर लंब है तम लिख सकते हैं इसलिए AP और BP ये कहीं सर रेखा पर सित है सर रेखा पर ये कहीं सर रेखा पर इस्तित है जब AP और BP एक ही सर रेखा पर सित है लिखेंगे कि अथार्थ AP और B सर रेखी या सम रेखी बिन्दू है प्रमारी थार्थ झाल झाल